क्या आप लोग जानते हैं राजकुमारी अमृता कौर? जी हाँ, Rajkumari Amrita Kaur was the first health minister of India. तो आप लोग को पहले पार्ट में बताया कि first education minister of India कौन थे? जी हाँ, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और आज ये जाने कि first health minister of India कौन थे? राजकुमारी अमृता कौर। और एक और फैक्ट जानते हैं कि जो 1952 जनरल election हुआ था, ठीक है, वहाँ पे सोशलिस्ट पार्टी वो सेकेंड लार्जेस्ट पार्टी थी। आप लोगों को तो पहला पता है कि फर्स्ट लार्जेस्ट पार्टी कौन था? Congress था। लेकिन सेकेंड लार्जेस्ट पार्टी कौन था? The socialist party. और वो कितने वोट्स को सिक्योर कर पाए थे? मोर देन 10% वोट्स। ठीक है, पूरे कंट्री में उनको 10% से ज़्यादा वोट मिला था। लेकिन सबसे ज़्यादा सेकेंड नंबर पे सीट किस पार्टी को मिला था? सीपीआई पार्टी को मिला था। Communist party of India won 16 seats, the second most in 1952 general election. अब ऐसा क्यों हो पाया आपको पता है, एफपीटीपी के कारण। ठीक है, आप लोग इसको 11th में अच्छे से पढ़े हैं। 10% वोट सबसे ज़्यादा इनको मिला था सेकेंड नंबर पे, लेकिन उसके बावजूद सबसे ज़्यादा सेकेंड नंबर पे सीट कौन हासिल कर पाया था? सीपीआई। और आज हम लोग जानेंगे कि किस तरह से Congress का डोमिनेंस था फर्स्ट थ्री जनरल election में। Hey guys, this is Roshan and welcome back to another video of Roshanpedia. So let's get started. So ये बोर्ड का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपका चैप्टर 2 से। जी हाँ, और ये 6 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। और सिंपल से आप लोग देखिए 2013 में, 14 में, 15 में, 16 में, 20 में ये क्वेश्चन पूछ चुका है कि आप लोग बताइए 6 reasons for the dominance of the Congress party in the first 3 general election. ठीक है, और ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ही मजेदार भी। आप लोग देखिएगा कि लेजेसी ऑफ नेशनल मूवमेंट सबसे पहला पॉइंट, बहुत ही सिंपल, एकदम क्रिस्प रखने का कोशिश करेंगे। Legacy of national movement, the Congress party had received a huge, a very big and rich heritage from the national movement, जो कि ठीक है आप लोग जान रहे होंगे 1916 से लेके 1947 तक जो पूरा नेशनल मूवमेंट चला था, उस मूवमेंट में सबसे ज़्यादा पार्टी कोई एक्टिव था, कोई उस पार्टी का मेंबर सबसे ज़्यादा एक्टिव था, जो लेजेसी मिला था वो कौन सा पार्टी था? Congress पार्टी था। Second, the legacy was provided and help party to grow politically. और वही सारे जो लेजेसी मिला था वही सारे चीज़ इनको बहुत ही बड़ा मास लेवल पे, या बोल सकते हो कि पूरे दुनिया में इंडिया का लार्जेस्ट पार्टी बना दिया इंडियन नेशनल Congress को। जी हाँ, सेकेंड नंबर पे आते हैं कैरिस्मेटिक लीडर्स। अब तो जान ही होंगे कि जो भी लीडर्स थे उस समय के कितने विद्वान थे, पूरे बड़े बोल सकते हो ज्ञानी, एकदम knowledgeable, intellectual, high level thinking होता था। आप लोग जाने कितना बेहतरीन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना जो आज भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो कह सकते हैं कि जो Congress के लीडर थे वो काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंटेलेक्चुअल थे, ब्रिलियंट थे, शार्प माइंडेड थे, हाई लेवल थिंकिंग के थे। The Congress party had many charismatic and powerful leaders like Jawaharlal Nehru, Sardar Vallabh Bhai Patel, Shastri ji and many more, अनगिनत। ठीक है, थर्ड रीजन पे आते हैं ग्रास रूट ऑर्गेनाइजेशन। कैसे? Congress was a grass root organization. Its organizational structure was based on the internal democracy.
आप लोग जानते होंगे कि कोई भी पार्टी में इंटरनल क्या होता है, इलेक्शन नहीं होता है, इंटरनल डेमोक्रेसी नाम का चीज़ दिखता नहीं है, लोग आपस में मतलब लड़ते रहते हैं। लेकिन Congress का एक ऐसा पार्टी था जो कि मतलब ग्राउंड लेवल पे वर्क करता था, ठीक है। उनसे ग्रास रूट ऑर्गेनाइजेशन कहने का मतलब हर एक छोटे छोटे, ठीक है, और इथनिक ग्रुप से, रिलीजियस ग्रुप से क्या करते थे, उनके रिप्रेजेंटेटिव हुआ करते थे Congress पार्टी के अंदर ही, और उनके अंदर एक फैक्शनलिज्म वाला चलता था, ठीक है, कि आप लोग हमारे पॉइंट को, हमारे रूल्स को, हमारे लॉ को आप लोग ऑब्जेक्ट भी कर सकते हैं, क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं। लेकिन वही जो लोग होते थे, मेंबर होते थे, क्रिटिसाइज करते थे, लेकिन ग्रुप को छोड़ते नहीं थे, यानी कि पार्टी को छोड़ते नहीं थे। तो इसलिए ग्रास रूट ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है, अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन भी कहा जाता है। फोर्थ नंबर पे देखते हैं tolerance and management of factions, जो कि आपको पता है, ठीक है, जो भी पार्टी के मेंबर हुआ करते थे या लीडर हुआ करते थे, they was able to make adjustment according to the local condition, ठीक है, जो भी कंडीशन हुआ करता था उसके साथ वो एडजस्ट कर लिया करते थे। आज के पार्टी की तरह की नहीं कि उसका बात सुनना ही नहीं है, जो लार्जेस्ट पार्टी है सिर्फ वही अपना पॉइंट रखेगा, छोटा पार्टी के बात को दबा दिया जाता है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ करता था जब Congress आया था फर्स्ट थ्री जनरल इलेक्शन में, इसलिए कहा जाता था कि बहुत ही ज़्यादा डोमिनेंस था। इंस्टीड ऑफ बीइंग वीकनेस, और ये मतलब ये क्या हो जाता है, कभी कभी छोटा पार्टी का ये बड़ा पार्टी में क्या हो जाता है, ये वीकनेस दिख जाता है और ये क्या करता है, इसको छोड़ के बाहर चला जाता है, क्विट कर देता है। जैसे कि अभी फिलहाल देखो तो एनडीए को क्विट कर दिया ना अकाली दल, जो उसका सबसे बोल सकते हो हिस्टोरिकल पुराना दोस्त था, लेकिन ये वीकनेस नहीं था पार्टी में, ठीक है। ये बोल सकते हो कि जो यूपीए गवर्नमेंट था या फिर जो Congress का जो पार्टी था वो इसके लिए वीकनेस नहीं था, बोल सकते हो कि ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ था उस पार्टी के लिए, क्योंकि उस लोकल एडजस्टमेंट कर लिया करता था, जिसके कारण ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बन गया था। सो फिफ्थ पॉइंट पे आते हैं, Congress as an ideological coalition. बहुत ही बढ़िया पॉइंट है और बहुत ही मज़ेदार पॉइंट है, ठीक है। आप लोग से बोर्ड में सिंपल से ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि आप लोग बताइए कि Congress जो पार्टी था वो एक आइडियोलॉजिकल कोलाइशन और सोशल कोलाइशन कैसे था। आप लोग को तो पता ही है कि कोलाइशन का मतलब क्या होता है, गठबंधन, ठीक है। तो देखते हैं कि आइडियोलॉजिकल कोलाइशन कैसे था। Congress was a centrist party that could accommodate views of near right and near left members, ठीक है। मतलब समझ रहे हो ना कि ना तो ज़्यादा ये राइट था ना ही ज़्यादा लेफ्ट था। आजकल देखो एक तो कोई बहुत ही ज़्यादा लेफ्टिस्ट है या तो बहुत ही ज़्यादा राइटिस्ट है, ठीक है। लेकिन जो Congress का पार्टी था वो बिल्कुल सेंटरिस्ट पार्टी था, ठीक है, मॉडरेट पार्टी था, ना तो ज़्यादा लेफ्ट ना तो ज़्यादा राइट, और ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन माना जाता है कोई भी पार्टी के लिए। और लेफ्ट क्या होता है, राइट क्या होता है, आपको ये भी आगे आने वाले वीडियो में पता चल जाएगा। So Congress was built on the principle of secularism, यानी कि आपको पता है कि हर एक रिलीजियस, हर एक इथनिक ग्रुप, माइनॉरिटी ग्रुप से उसके अंदर रिप्रेजेंटेटिव थे, इसलिए Congress का जो पार्टी था वो कौन से प्रिंसिपल पे बिल्ड था, सेकुलरिज्म, ठीक है, equality and had members without any exclusionary tactics, यानी कि किसी को निकालना ही नहीं है, उसका बात भी मान लेते थे और एडजस्ट भी कर लिया करते थे। इसलिए Congress को एक आइडियोलॉजिकल कोलाइशन कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं Congress is Social coalition, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है, कि सोशल कोलाइशन कैसे था। यहाँ पे मतलब आइडियोलॉजी का तो बात कर लिए, ना ही तो राइट था ना ही लेफ्ट था, लेकिन अब यहाँ पे बात कर लेते हैं सोशल कोलाइशन के बारे में। So Congress had a representation from the industrialist, देख लो इंडस्ट्रियलिस्ट सेक्टर, फार्मर सेक्टर और वर्कर, ठीक है, and even try to accommodate views of each social class, यानी कि जितने भी सोशल क्लास थे उन सबसे आराम से एडजस्टमेंट एकोमोडेट करके उसको पार्टी के अंदर ही रखते थे। इस तरह से कहते हो कि वो जो सारा सोशल ग्रुप था वो Congress के अंदर ही था, इसलिए ये आराम से कहा जा सकता है कि ये एक सोशल कोलाइशन था। और similarly Congress did not discriminate on the basis of caste, religion, gender, ethnicity, showed unity in diversity, यानी कि Congress पार्टी शुरू से ही यूनिटी इन डाइवर्सिटी को दिखा रहा था, ठीक है। और जो मतलब पार्टी था वो कभी भी डिस्क्रिमिनेट नहीं किया था, ना ही कास्ट पे, ना ही रिलीजन पे, ना ही जेंडर पे। देख लो जैसे अभी बात की फर्स्ट हेल्थ मिनिस्टर राजकुमारी अमृता कौर पंजाब के है, लेडी है, फिर भी Congress पार्टी के अंदर। उसी तरह मतलब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मुस्लिम थे, Congress पार्टी में थे, ठीक है। तो कह सकते हो कि ये सारा चीज़ Congress को एक सोशल कोलाइशन बनाता है। ये सारे छह पॉइंट, ठीक है, आपको अच्छे से बोर्ड में लिखना है और आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि कोई भी टीचर नहीं होगा जो आपको साढ़े पाँच मार्क्स भी देगा, छः में छः मिलेगा। आप इस पॉइंट को आप लोग लिख के आइए, कितना मजेदार पॉइंट है, टीचर भी बहुत खुश हो जाएंगे। मैप दिया हुआ है आपके बुक में, ठीक है, कि Congress का डोमिनेशन जो था 1952 से लेके 1967 तक कौन से कौन से स्टेट में था, आप लोग देख लेगा अच्छे से। बोर्ड में पूछता है कि आप लोग बताइए कि कौन सा ऐसा स्टेट था जहाँ पे Congress रूल नहीं कर पा रहा था, तो जम्मू कश्मीर है, ठीक है, यहाँ पे आपको केरला आ जाएगा और नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, ठीक है, जिसको नेफा भी कहा जाता है। और वन इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है, आप लोग को याद रखना है कि पहला जब election हुआ था 1952 का जो जनरल election हुआ था, उसमें Congress टोटल 64 सीट जीतती है, ठीक है। सेकेंड पार्टी सबसे ज़्यादा सीपीआई, ठीक है, 16 सीट जीते। अब आप लोग कहिएगा यहाँ पे आईएनडी लिखा हुआ है 37, ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, ठीक है, निर्दलीय लोग, तो इनका तो एक एक सीट बंटवारा हो जाता है। तो सबसे ज़्यादा Congress जीतता है, उसके बाद सीपीआई जीतता है, ठीक है। और ये भी याद रखना है कि टोटल पहला लोकसभा election जब हुआ था उसमें 489 सीट था और बाद में 5 सीट बढ़ जाता है जो कि 494 बन जाता है। और जब 494 होता है तो वहाँ पे सेकेंड में Congress का वर्चस्व और दिखता है, 371 सीट जीते हैं। थर्ड जनरल election में 361। सो गाइस, आप लोग बताइए ये लेक्चर आपको कितना अच्छा लगा, और आपको जब अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, और पीडीएफ नोट्स पढ़ने वक्त भी डाउट होता है तो आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। So guys, thank you for watching my video and bye bye.